योटल में खाना पीना की वहसता करूंगा मैंने वादा किया है आपसे और वोदा मैं बिल्कुरा करूँगा आप मेरे से टच में रहें मैं भी टच में हूँ और आज मैं आपकी वीडियो देखी बहुत शुब कामनाई दे रहा हूँ एक बाप अपने बच्चों की लड़ाई लड़ने के लिए भारत आ रहा है और स्वागत किया जाएगा दिल से स्वागत किया जाएगा मेरे भाई एक बाप अपने बच्चों की लड़ाई लड़ा उसका होसला बढ़ाना उसने खुद का सुरिय वर्मा जी आपने मेरा होसला बढ़ा दिया मैं आ रहा हूँ तो मैं दिल से कहता हूँ गुलाम हैदर बाई तेरे बच्चे लड़ाई के साथ लड़ेगा तेरे बच्चे बिलकुल अच्छे से मिलेंगे भारत आ तेरा स्वागत है और सुरिय वर्मा तेरे साथ है बस्वाद कामना देता हूँ मैं गुलाम हैदर को जो उन्होंने मेरी बास सुनी और मेरी उनके वहां तक गुलाम हेदर तक बात पहुची है और मैं आपको अभी रात को ही सबसे पहले उनको बहुत बहुत बदाई दे रहा हूँ एक पिता एक बाप अपने बच्चों की लड़ाई लड़ने के लिए साउदी अरब से अपने देश सला गया है और अपने देश से भारत आएगा उन्होंने वीडियो बाकाइदा अपनी वीडियो जारी कर दी है लेकिन मैंने पूरी मैंने हर चैनल पर यह बात उनके लिए की है, हर वेवस्ता मैंने उनके लिए कर रक्धिया है, मैं कर रात को मैं एक चैनल जो है तन्वीर है अमस्वीर है और कुछ न्यूज इसलाम चैनल है यह कुछ चैनल रात को कहना है लाइव थे लेकिन मैं रात को होस्पिटल था मेरी तवेट ठीक नहीं थी मैं उनसे लाइव नहीं हो पाया लेकिन मैं कमेट में मैंने उनको बताया भी और सुब काम नहीं दी है मैंने के वो के रहे जी आप हमसे मेरे हमारा नंबर नहीं मिल पा रहा है नंबर नहीं मिल पा रहा है नंबर तो मिलेगा और मैं मैं वहीं पर बात पर अपनी कायम हूं गुलाम हेदर भाई सुन ले आप अगर अपने देश आप वापिस आगे हो भारत आरे हो मैंने आपका पहले भी काहा है मैं आपका बहुत जोड़दार तरीके स्वागत करूँगा मैं आपकी हर वीडियो आपके जो चैनल जो दिखा रहे हैं मस्वीर है तन्वीर है और यह कुछ चैनल है नियु इसलाम है कुछ अल्लाहू करें इस तरह के एक चैनल है जो गुलाम हेदर के पक्स में दिखा रहे हैं बहुत बहुत मैं आपको भी सुबकामनाई देता हूं और आपकी मैं सारी वीडियो देखता हूं अपने बच्चों की लड़ाई लड़े के उनको इंसाब मिलेगा भारत में उनका बहुत जोरदार तरीके से स्वागत करूँ आज मेरे आपकी वीडियो देखी में झाला रहा हूं और वापी जा रहा हूं और उनकी मां भी भीवारार है अन्हें उन्हें खुद का जी शुरूय अपने मेरा ज़या बड़ा है आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है आपके लिए किसी भी तरह बहुत जोरदार सवागत किया जाएगा आपका गुलामेदर भारत में आप एक बाप अपने बच्चों की लड़ाई लड़ने के लिए आ रहा है पूरा देश सवागत कर रहा है बहुत अच्छी टिकट उन्हों भारत आ रहा है अभी तो वह अद्वी अपने देश आया है उसकी माः बिमार है मेरी रात को मैं उनसों ऑन्लाइन थे सभी मैं नहीं हो पाया था मैं कहीं 시간 से में था लेकिन मैं कहता हूं सर माकरण जितने बाप को उसके बच्चे मिलेंगे ऐसी बात नहीं है कानूनी लड़ाई मैं कहता हूं भारत आएगा कानून के दायरे में आना बिलकुल कानून के जिस तरह से कानून हमारा भारत का बहुत एक बहुत अच्छा कानून है हमारा कानून एक सक्स भी है अगर कानून के दायरे में आप अपना काम करना आपका स्वागत किया जाएगा पूरा भारत आपका स्वागत करेगा देखिए ये मुद्दा छोटा मुद्दा नहीं था एक बाप की लड़ाई है एक बाप की जंग है अपने बच्चों से और सब्कट करके तोड़ा के समय कर पाद करके बार में पूश गई तो उसका उस महिला को क्या किया जाएगा और जाएगा आज मैं से एक बात और कहुँगा मीतिक तक досक के लिए ना मीणा समाज से है मीना समाज हमारा भारत का बहुत सम्मान करता हूं जमान करता हूं जो रभुपुरा के लोग है ऊस्का साथ दे भी किसी चार बच्चे में समाज में आएंगे मिलना समाज का हर आदमी इस बात को एगरी कर चुका है कि समाज के परती बोला नहीं जाता लेकिन मैं कहता हूं मिलना समाज भी आगे आया हुआ है समाज के एक पाकिस्तान से चार बच्चों की मां को लेकर घर में बैढ़ीया अरे मिलना समाज उसको पतनिनी मिली गया मिलना समाज उसको कोई भाव नहीं मिली पूरिया है पाकिस्तान से अपने अफाई यार दर्ज़ कराए घुम्सदा की रिपोर्ट दर्ज कराए भारत में अपलाई करें बाश्रकार से करें अपनी एंबसी भेजें ठीक है यह यह उनको वीजा मिलेगा दो मिंये मिले पांच मिन वीजा मिले और मैं स्वागत मैं और यहां जो एक साथ पेनल का कोट जो वकील है सात वकिल चुने है मैंने आज जा रहा हूं आठ बजे मेरी मीटिंग है आठ बजे मेरी मीटिंग है एक चैनल है क्या ना है आठ बजे जो वकील है कि सारे एक हम मैंने बात करी उनसे चार वकीली से होगी दो तिन से और करूंगा एक हम इनका पैनल गठित करेंगे कि वह गुलाम एदर भारत में आएगा और उसको बच्चे को कैसे मिले जाएंगे कै मेरी बात होई है उन्होंने सबस्ट कहा दिया तेरा भाई सूर्य वर्मा अरे भारत का नहीं है मैंने इक इंसान का मैंने दर्द संद्दा मिझे पाकिस्तान सब्सक्राइब मैं एक इंसान का दर्द समद्त रहा हूं घुलाम इदर आया रात को में विर इड़ी टेच में थ कि पूरा भारत के लोग भी समझ रहे हैं पूरे चैनल वाले देख रहे हैं उसको कि अपने घर गया है घर से भारत मैं जो होगा देखा में लड़ा है अरे डर्म और ड्रा नहीं मैंने होसला बांदा उसका उसका मेरी वीडियो देखी है एपी सिंग के चुटेंगे सचीन के सीमा के चुटेंगे और भाई तेरे बच्चे मिलेंगे मेरे भाई मेरे आज बहुत खुश हूँ मैं कहता हूँ तो मैं सबसे पहले टिकट के पैसे में तुरंद बोला था उनको कि मैं टिकट के पैसे उनको दूंगा और उनके लिए वेश्टा कराऊंगा होटल में खाना बीनकी वेश्टा कराऊंगा मैंने वादा किया है आपसे और वो वादा मैं बिल्कुर पूरा करूंगा आप मेरे से टच में रहें मैं भी टच में हूँ और आज मैं आपकी वीडियो देखी बहुत सुब कामनाई दे रहा हूं एक बाप अपने बच्चों की लड़ाई कानुन की लड़ाई के साथ लड़ेगा तेरे बच्चे बिल्कुल अच्छे से मिलेंगे भारत आतरा स्वागत है और सुरिया वर्मा तेरे साथ है और सुब कामनाई देता हूं मैं गुलाम हेदर को जो उन्होंने मेरी बात सुनी और मेरी उनके महां तक गुलाम हेदर तक बात पहुची है और मैं आपको अभी रात को ही सबसे पहले उनको बहुत बहुत बदाई दे रहा हूं एक पिता एक बाप अपने बच्चों की लड़ाई लड़ने के लिए साउदी अरब से अपने अपने देश से भारत आएगा और उन्होंने वीडियो बाकाइदा अपन चला हूं और मैं अपने देश वापिस आ रहा हूं और उनकी मा भी बिमार है और उसने का मैं भारत मेरे अंदर जज़बा बढ़ा है उन्होंने खुद कहा कि जी शूरियो बर्मा जी आपने मेरा ज़जबा बढ़ा है वहां पोते भी मिलने चाहिए और सारी चीज की विव कर रहा है बहुत अच्छी टिकट उन्होंने खुद मा से भी स्टार्टिंग किया है और अभी मैंने उनको टिकट के लिए बोला था अब जैसे अपने देश है पाकिस्तान में का जहां भी है वह मैंने कहा कि टिकट के पैसे अगर भारत आ रहा है अभी तो वह अभी अपने अपने देश आया है, उसकी मा बिमार है मेरी रात को अनलाइन थे सबी मैं नहीं हो पाया था, मैं कहीं अमरजनसी में था, लेकिन मैं कहता हूँ मा जितने चैनल है भारत के भी चैनल है, टचमे है उसके वो आएगा, उन्हों ने बाकादा का कि मैं अपने बच्चों भी लड़ाई लड़ने के लिए आऊंगा मैं कहां भाईया बिलकुल आश्वागत है इक पिता को एक बाप को उसके बच्चे मिलेंगे ऐसी बात नहीं है कानून ही लड़ाई मैं कहता हूं भाईया भारत आएगा कानून के दायरे में आना बिलकुल कानून के जिस तरह से कानून हमारा भारत का बहुत अच्छा कानून है हमारा कानून एक सक्ष भी है अगर कानून के दायरे में आप अपना काम करना आपका स्वागत किया जाएगा पूरा भारत आपका स्वागत करेगा देखिए ये मुद्दा छोटा मुद्दा नहीं था एक बाप की लड़ाई है एक बाप की जंग है अपने बच्चों से और अपनी पत्नी से ठीक है एक लड़ाई है एक बाप की और एक अपनी पत्नी की अपने बच्चों के लिए देखते हैं कौन जीतता है मैं कहता हूँ मै भगवान से मैं सबसे कहूंगा कि एक बाप भी जीतना चाहिए एक बाप के बच्चे मिलेज़ें मैं कहता हूं माँ है ठीक है माँ है लेकिन मा ने कोई अच्छा खाम नहीं किया एक चार बच्चों से लेके किसी पती का के अपने पूरे समा अपने देश का सब को त्याक करके तोड़के समेकर बरबाद करके और भारत में घुझ गई भारत में घुझ गई तो उसका उसको कोस महिला को क्या किया जाएगा उस महिला का कोई स्वावाबлаг feu आज मैं ऐक बात और कहूंगा मीना समाज के लिए किन का הूंगा 95 परशंट सचिन मीना है मीना समाज से है मीना मिल्ना समाज 95% गुलाम हेदर के बच्चों के साथ है यह मैं आपको जान कर दे रहा हूं दो चार परसंट जो रगुपुरा के लोग हैं वही उसका साथ दे रहे हैं कि खुशी है भवा गई भवा गई नहीं मिल्ना समाज आज इतनी अचीजी पोस्टप है मिल्ना समाज ने क कि देखो समाज के परती बोला नहीं जाता लेकिन मैं कहता हूं मिल्ना समाज भी आगे आया हुआ है समाज के एक पाकिस्तान से चार बच्चों की मां को लेके घर में बैड़ गया अरे मिल्ना समाज जे उसको कोई पतनी नहीं मिली क्या मिल्ना समाज जे उसको कोई भव नह है गुलाम हधर भाई दिल खोल किया मैं तुझसे दूर नहीं हूँ मैं भी मेरी कुछ मजबूरिया है